नमस्कार दोस्तों, आज मैं NCERT की बुक्स का पहला सीरीज लेके आ रहा हूँ और ये class 8 का इंग्लिश टेक्स्ट बुक है, है ना। और इंग्लिश टेक्स्ट बुक हनी ड्यू का ये पहला लेसन है और चैप्टर का नाम है the best Christmas present in the world, the best Christmas present in the world. ठीक है, तो इस पर हम लोग डिस्कशन करते हैं और इसकी हिंदी को जानने का प्रयास करते हैं संक्षेप में। पढ़ने के पहले ये दिया हुआ रहता है कि before you read, before you read, पढ़ने के पूर्व, पढ़ने के पूर्व इसको जानना है हम लोग को। कहते हैं there are some dates और periods of time in the history of the world that are significant that everyone knows and remembers them. हम लोग जानते हैं इतिहास में बहुत सारा ऐसा डेट है जो कि महत्वपूर्ण है, है ना, काफ़ी महत्व रखता है और उसको हम लोग जो है याद करते हैं। ठीक है, उसको हम लोग याद करते हैं। ठीक है, तो इन डेट्स में कुछ डेट्स के बारे में यहाँ दिया हुआ है, है ना, कि ये यहाँ जो है ये सारा डेट दिया हुआ है कि, कि इस इस डेट में क्या हुआ था। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा जान करके क्या हुआ था। कहानी का ये मेन पार्ट नहीं है, मेन पार्ट में हम लोग आते हैं। तो यहाँ से कहानी की शुरुआत होती है। पहला कहता है कि I spotted in the junk shop in the in Bridport. Bridport एक जगह का नाम है, वहाँ एक जंक शॉप है। जंक शॉप मतलब कह सकते हैं कि जो कबाड़ी का दुकान होता है, पुराने सामान का जो दुकान होता है उसे जंक शॉप कहते हैं। और वहाँ पर क्या देखा कि ये रो, रोल टॉप डेस्क है ना, ये रोल टॉप डेस्क था, मतलब एक ऐसा डेस्क, ऐसा मेज जिसका ऊपर का सिरा बिल्कुल गोल हो। The man said it was early nineteen century, और उस आदमी ने कहा कि यह जो है वो नाइनटीन सेंचुरी का है। कब है? नाइनटीन्थ सेंचुरी का है। एंड ऑक, ऑक एक लकड़ी का नाम है और उस चीज़ का बना हुआ है। आई हैड वांटेड वन, मुझे चाहिए था, but they were far too expensive, लेकिन वे काफ़ी महंगे थे। This one was in bad condition, और यह जो था थोड़ा ख़राब कंडीशन में था। एक व्यक्ति है जो कि लेने के लिए गया है, है ना, लेकिन उसको सारा चीज़ महंगा लग रहा है। तो एक चीज़ जो था वो ख़राब कंडीशन में था और नाइनटीन सेंचुरी का था, इसलिए वो मैंने वो थोड़ा सा मैंने उसके बारे में वो सोचा कि हम लेंगे, है ना। कहानी का बिल्कुल बहुत अच्छा कहानी है और विस्तार से हम लोग जान रहे हैं। The roll top this one was in bad condition, यह जो है था थोड़ा ख़राब कंडीशन में था। और the roll top in several pieces, ऊपर का जो मतलब हिस्सा था वो काफ़ी टुकड़ों में बटा हुआ था, है ना, काफ़ी टुकड़े इसके हो गए थे।
Several pieces one leg clumsily mended, एक जो पैर था उसका किसी तरह से उसको मतलब मैंने समझी सुधारा गया था। स्कॉच मार्क्स ऑल डाउन, और सभी तरफ जो है कई तरह के चिन्ह थे। वन साइड एक तरफ। It was going for little money, और यह मेरे लिए बहुत कम पैसे में उपलब्ध हो जाता या मुझे मिल जाता। I thought I could restore it, मैंने सोचा कि मैं इसे रख सकता हूँ या ले सकता हूँ। It would be a risk, ये चैलेंज, और हो सकता है इसमें कुछ चेंज रिस्क हो, है ना, कुछ चुनौती हो। But I had to have it, लेकिन मुझे इसे लेना ही था, है ना, मुझे इसे लेना ही था। I paid the man and brought it back to my work room, मैंने उस व्यक्ति को पैसा दिया, है ना, पेड किया और अपना वर्क रूम ले आया। उसका वर्क रूम कहाँ था? At the back of the garage, garage के पीछे। I began work on it, मैंने इसमें काम करना शुरू किया ऑन क्रिसमस एवी, क्रिसमस के दिन, ठीक है। I remove the roll top completely, मैंने पूरा जो उसका ऊपर का हिस्सा था, है ना, उसको बिल्कुल निकाल दिया। पुल्ड आउट द ड्रावर्स, और ड्रावर्स जो होते हैं सामान रखने के लिए जो ड्रावर बनाए जाते हैं उसको बाहर निकाला, उसको खींचा मतलब। The veneer had lifted almost everywhere, हर जगह जो है विनियर फैला हुआ था, मतलब एक पतला प्लास्टिक का जो परत होता है, है ना, विनियर का अर्थ यहाँ दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, इस सब पर भी गौर करना है, ठीक है, हर जगह था। इट, इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, समय लगेगा लेकिन आपके लिए बहुत लाभकारी है। आप चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करें। आप इंग्लिश वन लाइन जो है वन बाय वन आप जान सकते हैं। Looked like water damage to me, और मुझे ऐसा लगा कि उसमें पानी के द्वारा नुकसान हुआ है। Both fire and water had clearly taken their roll top desk on the desk, कि दोनों ने, आग ने भी और पानी ने, दोनों ही, दोनों ने ही उस पर वर्क किया है। The last drawer was stuck fast, और जो अंतिम ड्रावर था वो काफ़ी मतलब मजबूती से लगा हुआ था, है ना। I tried all could to ease, मैंने आसानी से उसको खींचने का पहले प्रयास किया, है ना। It out gently, उसके बाद जो है पूरा मतलब प्रयास करने के बाद वो आसानी से निकला। In the end I use brutal force, मतलब लास्ट में मैंने काफ़ी तेज मैंने फोर्स लगाया, काफ़ी ताकत लगाया, तब जाकर वो खुला। आसानी से जब तक मैं प्रयास कर रहा था, है ना, I tried all could I it it was gently, मैंने आसानी से प्रयास किया लेकिन नहीं हुआ। तो इन द एंड, अंत में I used brutal brute force, है ना, अंत में मैं थोड़ा मैंने ज़्यादा ताकत लगाया, है ना। I struck it sharply with the one side my fist, है ना, एक तरफ मुट्ठी से मारा। And the drawer flew open the reveal of shallow space underneath, और मुट्ठी से मारने के बाद जो है वो अंदर की तरफ मैंने बाहर की तरफ निकला और मैंने उसके अंदर जो था एक सेक्रेट ड्रावर था, एक मतलब मैंने गुप्त ड्रावर बना हुआ था, ड्रावर के अंदर drawer. There was something in there, वहां पर कुछ था। I reached in it, I reached in and took out a small black tin box, मैं वहां पहुंचा, है ना, और उसमें एक छोटा सा काला रंग का tin box, a small black tin box, small मतलब छोटा, ब्लैक मतलब काला, और टीन का बॉक्स था। सेलो टेप्ड, उसमें सेलो टेप से मैं चिपकाया गया था उसको, टू द टॉप ऊपर में। इट वाज ये piece of lined note paper, और मैंने हाथ से लिखा हुआ उसमें कुछ नोट पेपर था, है ना, क्या लिखा था, and written on it in shaky handwriting, handwriting में उसमें लिखा हुआ था, है ना। इस पर ध्यान देना है कि उसमें क्या लिखा हुआ था, ठीक है, यहाँ खास है क्या लिखा हुआ था कि जिम्स लास्ट, ठीक है, सॉरी क्या लिखा था, जिम्स लास्ट लेटर, जिम का अंतिम पत्र, रिसीव्ड जनवरी 25 1915, 25 जनवरी 1915 को प्राप्त हुआ जिम का अंतिम पत्र, है ना। अब जिम कौन है ये आगे हम लोग कहानी में जानेंगे, है ना। To be buried with me, इसे मेरे साथ दफनाना, है ना, मेरे साथ दफनाया जाना है। व्हेन द टाइम कम्स, जब समय आएगा, मतलब जब मेरी मृत्यु होगी और मुझे कब्र में दफनाया जाएगा तो मेरे साथ इस पत्र को भी दफना देना। और वो पत्र किसका था, जिम्स का था। जिम्स कौन है हम लोग जानेंगे, ठीक है। और वो पत्र प्राप्त कब हुआ था, 25 जनवरी 1915 को। I knew as I did it, मैं जानता था जैसा कि, है ना, that it was wrong of me to open the box, कि मेरे लिए ये जो बॉक्स खोला गया वो गलत है, मानो मुझे नहीं खोलना चाहिए था। मैंने उसका कहना है कि मेरे पास ये नहीं होना चाहिए था। But curiosity got the better of my scruples, लेकिन मेरे अंदर जो है जिज्ञासा जागा। Got better of my scruples मतलब यहाँ दिया हुआ है, देखिए feelings that make you hesitate to do something wrong, कुछ भी गलत करने के लिए आदमी जो हिचकिचाता है उसी को स्क्रपल्स कहा गया है, ठीक है। यूजुअली डज, जैसा कि प्राय ऐसा होता है, ठीक है, usually does. Inside the box, box के अंदर देयर वाज एन इन्वेलप, है ना, बॉक्स के अंदर क्या था, एक इन्वेलप था। द एड्रेस रेड, और एड्रेस क्या लिखा था, Mistress Jim McPherson, Shrimati Jim McPherson, 12 Cooper Breeches Bridport, ये तो एड्रेस है 12 कूपर ब्रीचेज ब्रिजपोर्ट। जैसे कि हम लोग अपने गांव का नाम, ब्लॉक का नाम या तो डाकघर का नाम और जिला का नाम लिखते हैं, है ना। और राज्य का नाम क्या था, Dorset. I took out the letter and unfolded it, मैंने पत्र को निकाला और इसे अनफोल्ड किया, मतलब उसे खोला। It was written in pencil, इसे पेंसिल से लिखा गया था। And dated at the top December 26 1914, और उसमें डेट लिखा हुआ था, पत्र लिखने का डेट था दिसंबर 26 दिसंबर 1914। 26 दिसंबर 1914 को लिखा गया था ये पत्र, लेकिन पहुंचा कब था, पहुंचा था जनवरी 25 1915 में, है ना। तो पत्र है तो लेट से पहुंचेगा ही, अभी के ज़माना में ईमेल जैसा तुरंत या व्हाट्सएप नहीं था। तो यहाँ हमें और आप आ गया समय कंप्रीहेंशन चेक का, है ना, कि ये पहला पार्ट खत्म होता है और आज इस वीडियो को यही समाप्त करेंगे। आप आगे की कहानी जानने के लिए नेक्स्ट वीडियो जरूर देखें। इसमें जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसका हिंदी में बता रहा हूँ, इसका आंसर आप लिखने का प्रयास करेंगे। पहला है कि what did the author find in a junk shop, कि एक जंक शॉप में ऑथर को क्या मिला, है ना, एक मेज मिला था, जैसे कि जानते हैं, आपसे लिखने का प्रयास करेंगे। दूसरा क्वेश्चन है कि what did he find in a secret drawer, एक सेक्रेट ड्रावर में उसे क्या मिला, है ना। Who do you think that put in in there, आप क्या सोचते हैं कि उसे वहां कौन रखा था। जो मिला, हम जानते हैं कि उसे पत्र मिला था, तो पत्र को वहां कौन रखा था, है ना। आप कहानी को ध्यान से सुने, आवश्यकता पड़ता है तो इस वीडियो को फिर से देखें, उसके बाद कमेंट बॉक्स में आप इसका जवाब लिखने का प्रयास करें। इंग्लिश में नहीं सकते हैं तो हिंदी में लिखें, मैं आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके इसे उपलब्ध कर दूंगा। जय हिंद, जय झारखंड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करें, अपने साथियों के साथ शेयर करें और जो भी क्वेश्चन हो, जिज्ञासा हो उसे कमेंट करें। एक बार फिर से थैंक यू।